नमस्कार दोस्तों, SMTC institute of technology से पवन सर। दोस्तों आज आपको इस वीडियो में देखने को मिलने वाला है मोबाइल रिपेयरिंग का जो भी हमारा ऑनलाइन सिलेबस है, ऑनलाइन क्लासेस का जो सिलेबस है, जिसमें आपको कितने सारे टॉपिक कवर होगा, कितने सारे क्लासेस आपको मिलेगा, वो पूरा डिटेल हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि online class यदि आप ज्वाइन करोगे तो आपको टोटल ऑफलाइन के जैसे क्लासेस मिलेगा और सारे टॉपिक आपको एक एक टॉपिक करके लाइव क्लास, वीडियो रिकॉर्डिंग दोनों के थ्रू बताया जाएगा। यदि आपको क्लास छूट जाता है या फिर आपको लगता है कि सर क्लास तो कर लिए, थोड़ा रिकॉर्डेड भी हमको चाहिए, तो उस तरह का भी ऑप्शन हमारे पास है, आपको वो भी आपको मिल जाएगा ताकि क्लास किसी भी कीमत में नहीं छूटेगा। दूसरी चीज, जो लाइव क्लासेस हमारा होने वाला है, जो ऑनलाइन क्लासेस होने वाला है, इस क्लास में जो दुकान भाई है वो भी कर सकता है। यदि उसको फॉल्ट फाइंडिंग में दिक्कत है, मल्टीमीटर टेस्टिंग में दिक्कत है, सीमेटिक डायग्राम, आज के टाइम में सीमेटिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये ध्यान रखना। जो 10 साल से 20 साल से काम कर रहा है वो सीमेटिक चला रहा है, तो आपको भी चलाना जरूरी है। जो चीप लेवल का रिपेयर कर रहा है, जो आईसी का ट्रेसिंग कर रहा है, फॉल्ट फाइंडिंग कर रहा है, डेड फोन को रिपेयर कर रहा है, नेटवर्क सेक्शन को रिपेयर कर रहा है, उन सभी के लिए सीमेटिक का इंपॉर्टेंट है, सीमेटिक का नॉलेज होना इंपॉर्टेंट है। तो आपको हम आपको कंप्लीट मल्टीमीटर का क्लासेस देंगे, सीमेटिक का देंगे, सॉफ्टवेयर में अनलॉकिंग फ्लैशिंग होगा, आईसी रिबॉलिंग होगा, हैंड स्किल का क्लासेस देंगे, जैसे कि मदरबोर्ड में लगे कंपोनेंट को कैसे आप रिमूव करोगे। जैसे ये मदरबोर्ड है, इसमें बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, छोटे बड़े, हर कंपोनेंट रिप्लेसमेंट, मतलब जीरो लेवल से क्लास जो होगा वो जीरो लेवल से क्लास जो होगा वो ऐसा होगा कि आप मोबाइल के बारे में कुछ नहीं जानते हो, वहां से हम स्टार्ट करेंगे एकदम शुरू से, ताकि आप फ्रेशर हो तो आप बिल्कुल आराम तरीके से काम को कर सकते हो। आप दुकान वाले भाई हो, आपको नॉलेज है तो बहुत अच्छा है, जो चीज आप नहीं जान रहे हो वो आप सीख जाओगे। इसलिए हमारा काम ये है, हमारा मेन मोटिव है कि हम आपको जीरो लेवल से सिखाना स्टार्ट करें। जो भाई जानते हैं वो वहां पे स्किप कर जाएंगे, जो नहीं जानते हैं वो सीख जाएंगे। तो चलो अब हम आपको सिलेबस दिखाते हैं कि जो हमारा मोबाइल रिपेयरिंग का जो सिलेबस होगा ऑनलाइन, वो कितने सारे टॉपिक को हम कवर करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपका जो क्लास होगा वो क्या होगा, असेंबल डिसेंबल। मोबाइल फोन को कैसे आप खोलोगे, कैसे उसको लगाओगे, शुरू तो वहां से करना पड़ेगा, क्योंकि हमारा जो मेन मकसद है कि हमारा जो क्लास लाइव क्लास कर रहा है वो दुकान भाई कर रहा है कि फ्रेशर कर रहा है, हम सोच हम जीरो लेवल से स्टार्ट करेंगे। जो फ्रेशर है वहां से, क्योंकि जो दुकान है तो वो तो असेंबल डिसेंबल कर ही रहा है, लेकिन जो फ्रेशर हमारे पास आएंगे वो कैसे काम करेंगे। इसलिए हमारा मोटिव है कि जीरो। सबसे पहले तो आपको हम मोबाइल फोन को खोलना लगाना सिखाएंगे कि मोबाइल फोन को आखिर कीपैड फोन भी सिखाएंगे, कीपैड फोन और एंड्रॉयड फोन 2G से 5G फोनों तक का, ये फोन को कैसे असेंबल डिसेंबल करते हैं, कैसे खोलते हैं लगाते हैं, जब खोलते हैं उसमें कितने सारे कार्ड लेवल पार्ट्स हमको मिलता है, ये सारे चीज आपको पहले असेंबल डिसेंबल उसके साथ कार्ड लेवल का पहचान कराएंगे कि जो बड़े बड़े कंपोनेंट है वो कार्ड लेवल के अंतर्गत आता है। हड्डी, बैक फेसिया, रिंगर, स्पीकर, माइक, कितने टाइप का माइक होता है, वाइब्रेटर मोटर, एलईडी, आपका बैटरी कनेक्टर, कीपैड में बैटरी कैसे कनेक्टर होता है, एंड्रॉइड में कैसे होता है, ये सारे चीज कार्ड लेवल पार्ट्स में आएगा तो वहां पे हम आपको कवर करेंगे। उसके बाद आता है दोस्तों पीसीबी, पीसीबी मोबाइल फोन का मदरबोर्ड। जैसे कि आप देखते हैं मोबाइल फोन का मदरबोर्ड, ये मदरबोर्ड हमारा है, ठीक है। PCB introduction with diagram, diagram के साथ में हम इसका इंट्रोडक्शन कराएंगे ताकि इसमें लगे बड़े बड़े आईसी को आप अच्छे तरीके से पहचान पाओगे। दोस्तों क्लास जो हम देंगे वो आपको जो क्लास एक दिन रिपीट, एक दिन क्लास जो देंगे वो दूसरे दिन आपसे टेस्ट दो मिनट का लेंगे, तीन मिनट का लेंगे। इससे क्या पता चलेगा जो पिछले क्लास हम आपको बताएं वो आपको कितना समझ में आ रहा है। उसके बाद दोस्तों आइडेंटिफिकेशन ऑफ मदरबोर्ड, मदरबोर्ड का जो भी आपका आइडेंटिफिकेशन एंड फंक्शन, कैसे कैसे वर्क करता है, क्या कहाँ कनेक्ट रहता है, ये सारे चीज। उसके बाद हमारा क्या है, स्मॉल कंपोनेंट। स्मॉल कंपोनेंट में network crystal, resistance, diode, transistor, capacitor, coil, जितने टाइप्स के होते हैं वो सारे अलग अलग टाइप्स का आपको बताएंगे। ये मदरबोर्ड में लगा कैसे, आप मदरबोर्ड में कैसे पहचानोगे, आप मल्टीमीटर के द्वारा ये सारे कंपोनेंट को कैसे टेस्टिंग करोगे, ये तो आपको पहचान हो गया, यहाँ पे हम पहचान बताएंगे। उसके बाद कंपोनेंट सैंपल, ये सब जब सर्किट और सर्किट डायग्राम आप खोलोगे, जब सीमेटिक हम पढ़ाएंगे उस समय नेटवर्क क्रिस्टल का डायग्राम कैसा होगा, रेसिस्टेंस का कैसा होगा, डायोड का कैसा होगा, ट्रांजिस्टर का कैसा होगा, कैपेसिटर का कैसा होगा, कॉइल का कैसा होगा, सारे का अलग अलग करके बताएंगे ताकि आपको चीजों को समझने में दिक्कत ना हो। उसके बाद हमारा आता है मल्टीमीटर क्लास। मल्टीमीटर में how to use multimeter, multimeter को कैसे यूज करते हैं, मल्टीमीटर चलाना आप कैसे सीखोगे, ये आपको बताया जाएगा कि मल्टीमीटर में इतने सारे फंक्शन है, मल्टीमीटर में दो को प्रॉप है, यहाँ पे तीन ठो हॉल है, हमें किसमें चेक करना है, कब फुल टेस्टिंग करेंगे, कब हॉट टेस्टिंग करेंगे, हम चिप रेसिस्टेंस को कहाँ से मेजर करते हैं, ये सारे चीज मल्टीमीटर में आ गया आपका। मल्टीमीटर यूज, मल्टीमीटर, मल्टीमीटर का प्रॉप डिटेल, मल्टीमीटर में हॉट टेस्टिंग, मल्टीमीटर से कूल टेस्टिंग, ये सारे प्रैक्टिकली आपको लाइव क्लास में मिलेगा, वीडियो रिकॉर्डेड भी मिलेगा। आता है उसके बाद कंपोनेंट टेस्टिंग, मल्टीमीटर के द्वारा आप रेसिस्टेंस को कैसे टेस्ट करते हो, डायोड को कैसे जांच करोगे कि ये सही है गलत है, कैपेसिटर, कॉइल, जितने भी कंपोनेंट लगा इसको टेस्टिंग करने के लिए बताते हैं। आईसी, आईसी काउंटिंग, जैसे कि आप देखते हैं मदरबोर्ड में लेग टाइप भी आईसी होता है, बॉल टाइप भी आईसी होता है, जो फ्रेशर है वो नहीं समझ पाएंगे, हम क्लास में समझाएंगे।
जो लेग टैप होता है, बॉल टैप होता है, उस आईसी का जो पिन है, पॉइंट है, वो गिनने का प्रोसेस कैसा है, काउंटिंग कैसे करते हैं, ताकि आप आईसी लेवल पे काम करोगे तो वहां पे आपको लेग टैप आईसी का पिन गिनती करना पड़ सकता है, बॉल टैप आईसी का बॉल, जो छोटे छोटे बॉल्स होते हैं, जैसे कि ये आप यहाँ पे आईसी लगे हुए थे या छोटे छोटे बॉल है, ये बॉल को काउंटिंग करके आप कैसे इसमें काम करोगे, ये सारे डिटेल हम आपको थ्योरी मटेरियल यहाँ पे बताने वाले हैं। उसके बाद आता है practical lab class. Practical class में आप क्या क्या करोगे? सबसे पहले तो प्रैक्टिकल क्लासेस में जो प्रैक्टिकल क्लास में जो हमारे पास जो टूल होता है, जो मोबाइल रिपेयरिंग में टूल होता है, वो टूल को कब, कैसे, क्यों यूज करना है, कहाँ यूज करना है, किस तरह से यूज करना है, ये तो पहले हम आपको बताएंगे। उसके बाद माइक्रो आयरन, पतले वाला जो आयरन होते हैं, क्योंकि मदरबोर्ड में जानते हैं कि छोटे छोटे कंपोनेंट होते हैं, छोटे छोटे कंपोनेंट में आप जंपर कैसे करोगे, ये इसके लिए आपको माइक्रो आयरन, बड़े वाला सोल्डरिंग आयरन, ये चलाने के लिए हम आपको बताएंगे। फिर आपको पिन जंपर, बहुत जगह पिन होता है, पिन में कैसे जंपर करते हैं, पॉइंट होते हैं तो पॉइंट में कैसे जंपर करेंगे, component, resistance, transistor, diode, coil, ये सब में भी जंपर करना पड़ता है, तो उसमें कैसे आप जंपर करोगे, कंपोनेंट जंपर कैसे करोगे, LCD connector, LCD connector, LCD connector भी कभी प्रॉब्लम कर जाता है, उसमें जंपर कैसे आप निकालते हो छोटे छोटे चीजों में, ये हम आपको यहाँ पे बताते हैं। ऑपरेशन जंपर, ऑपरेशन जंपर क्या होता है, ऑपरेशन जंपर कैसे करते हैं, ये सब हम लोग को फॉल्ट फाइंडिंग करने के समय में ये सब जंपर करना पड़ता है, ऑपरेशन जंपर, ये हम आपको प्रैक्टिकली, प्रैक्टिकल क्लास में सारा प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे, मदरबोर्ड पे प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे, प्लस उसका एक वीडियो भी हम आपको देंगे, ताकि क्लास में यदि मिस हो गया, यदि नहीं समझ पाए तो आप वीडियो देख करके समझ जाएंगे, और उसमें भी नहीं समझ पाए तो जो फिर अगले क्लास होगा उस समय आप पूछ सकते हैं। पूरे का पूरा क्लास ऑफलाइन जैसा महसूस होगा दोस्तों। और ये भी चीज है, यदि किसी बच्चे को डाउट है कि सर हम ऑफ, ऑफ, ऑनलाइन में अच्छे तरीके से नहीं सीख पाए, ऑफलाइन जाना चाहते हैं, तो उसका क्या प्रोसेस है, तो उसका सिंपल प्रोसेस है दोस्तों कि आप हमारा ऑफलाइन भी आ सकते हैं। जो फी आपको ऑनलाइन में लिया गया है वो ऑफलाइन में आपको माइनस हो जाएगा। जो ऑफलाइन का फी है वो तो पे करना होगा, लेकिन जो आप पे किए हैं ऑनलाइन का फी वो आपको माइनस करके पे करना पड़ेगा, ताकि आपका ऑनलाइन में भी यदि कोई डाउट रह गया तो वो पैसा आपका बर्बाद नहीं जाएगा, वो ऑफलाइन में मैनेज हो जाएगा। प्रैक्टिकल लैब में आपको एसएमडी मशीन का क्लास में अब आता है, ये तो हो गया जंपर वगैरह का क्लास, सोल्डर आयरन। अब आते हैं एसएमडी मशीन। अब इस मशीन को कैसे यूज करते हो, एयर कब कहाँ कितना रखना है, हीट कब कहाँ रखना है, ये सारे चीज हम आपको इस लैब में पहले आपको प्रैक्टिकल क्लास जब शुरू होगा तो हम आपको इस मशीन का पहले आपको क्लास देंगे, ये मशीन को कैसे यूज करते हैं, नहीं करते हैं, कब कितना एयर रखना है, चार्जिंग जैक को कैसे खोलना है, कितना एयर में खोलना है, चार्जिंग जैक को कैसे लगाना है, सिम ट्रे को कैसे खोलना है। इसमें कीपैड और एंड्रॉइड दोनों बताया जाएगा कि कीपैड फोन में कैसे खोलते हैं, एंड्रॉइड फोन में कैसे खोलते हैं, क्योंकि आप दुकान वाले हो या फिर आप दुकान दोगे तो आपको कीपैड एंड्रॉइड तो दोनों आएगा ना, तो सीखना तो दोनों में है, तो चार्जिंग जैक को कैसे खोलोगे लगाओगे, सिम ट्रे को कैसे खोलोगे लगाओगे, मेमोरी ट्रे को कैसे खोलोगे लगाओगे, क्योंकि सिम ट्रे तो टूटता है कभी तो उसको रिप्लेस तो करना पड़ेगा ना। तो ये सारे चीजों को हम आपको कंप्लीट प्रैक्टिकल क्लासेस देंगे। Memory, battery connector, network, crystal, जितने भी आपको दिख रहा है ये सारे चीज आपको क्या होगा प्रैक्टिकल क्लासेस में आपको मिलेगा। आपको आगे आते हैं, ये तो हो गया आपका हैंड स्किल का चीज। यहाँ पे अभी आईसी रिबॉलिंग का क्लासेस हमने दिए, आईसी रिबॉलिंग का टॉपिक हमारा आगे है, हाँ, वो समय पे आपको देख, देख, देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको ये हो गया कि जितने कार्ड लेवल पार्ट्स है और कंपोनेंट जितने छोटे बड़े, ये सारे आपका इसमें आ जाता है। उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे डीसी सप्लाई मशीन क्लास, ठीक है। डीसी सप्लाई मशीन क्लास में आपको क्या क्लास मिलने वाला है, डीसी मशीन को कैसे यूज करते हैं detail, DC machine use in keypad phone, कैसे कीपैड फोन में यूज करेंगे, डीसी मशीन को कैसे एंड्रॉइड फोन में यूज करेंगे, शॉर्टिंग को डीसी मशीन से कैसे फाइंड करेंगे, डीसी सप्लाई एम्पियर का डिटेल्स कैसे कैसे कहां क्या यूज करना है वो सारे आपको बताया जाएगा। ये हमारा डीसी सप्लाई मशीन है। इस मशीन का पूरा एक एक जितने सारे प्रॉप है, जितने सारे बटन है, हर बटन का डिटेल ट्रेनिंग आपको दिया जाएगा ताकि आप इसमें आराम तरीके से इस मशीन को यूज कर सकते हैं। उसके बाद हमारा स्टार्ट होगा दोस्तों सेक्शन वाइज फॉल्ट फाइंडिंग, कि जितने भी तरह का बीमारी आता है हर बीमारी को हम अलग-अलग सेक्शन में डिवाइड कर दिए ताकि हम आपको बताने में और आप समझ अलग-अलग सकेंगे। जैसे कि हमारे फोन में रिंगर प्रॉब्लम आता है, जानते हैं गाना वाना बजने में प्रॉब्लम आता है, तो ये रिंगर लाउड स्पीकर सेक्शन हो गया कि यदि रिंगर से रिलेटेड प्रॉब्लम आता है तो कैसे उसका थ्योरी मटेरियल क्या होगा, थ्योरी मटेरियल्स देंगे। रिंगर का ट्रेसिंग ट्रैक, जैसे कि आप क्या करते हो, रिंगर खराब किसी फोन में आ गया तो एक दो तीन रिंगर चेंज करते हो, चेंज करने के बाद नहीं काम करता, उसके आगे क्या काम करना पड़ेगा, ट्रैक चेक करना पड़ेगा, उसका रास्ता को चेक करना पड़ेगा कि कहां पे प्रॉब्लम है, कहां वोल्टेज आना चाहिए, कहां कूल टेस्टिंग में कहां जीआर वैल्यू आना चाहिए, कितने वोल्टेज आना चाहिए। ये हो जाता है आपको ट्रैक चेक करना। तो आपको इसमें थ्योरी मटेरियल्स देंगे, इसमें आपको सिमेटिक से ट्रैक चेक करने के लिए बताएंगे, जिसमें आपको hardware solution, bitmap solution, layout solution और, अ, हार्डवेयर सिमेटिक लेआउट बिटमैप, चार पॉइंट से हम आपको ट्रैक चेक करने के लिए बताएंगे। ये हम सिमेटिक डायग्राम कैसे बताएंगे नहीं बताएंगे, ये आपको अगले वीडियो में वो भी बताएंगे कि सिमेटिक से क्या होता है, कैसे फॉल्ट फाइंडिंग करते हैं। ये सारे सेक्शन यहाँ पे आप देख सकते हैं, रिंगर, रिसीवर, माइक, चार्जिंग, जितने तरह का बीमारी फोन में आता है टोटल लिखा हुआ आप देख सकते हैं। ऑल टोटल नेटवर्क इशू बहुत ज्यादा आता है, नेटवर्क इशू को बहुत अलग-अलग तरीके से हम समझाते हैं, डेढ़ सेक्शन को बहुत ही अलग-अलग तरीके से समझाते हैं। डेढ़ सेक्शन का टोटल हमारा अलग से इकतालीस पॉइंट है, जो कि डेढ़ सेक्शन में सिर्फ इकतालीस पॉइंट में कवर करते हैं डेढ़ सेक्शन को, ताकि डेड फोन आए, वाटर डैमेज, फिजिकल डैमेज, कोई किसी भी तरह का डेड फोन आए, शॉर्टिंग का प्रॉब्लम आए, तो सारे चीज को आप सॉल्यूशन डेढ़ सेक्शन से करोगे। आपका सॉफ्टवेयर क्लासेस, सॉफ्टवेयर क्लास में दोस्तों आपके पास जितने अभी ज्यादातर फोन एंड्रॉइड फोन आता है और लॉक लेकर के आता है, क्या लेकर के आता है, pin lock, pattern lock, FRP lock, MI account, ये सारे लॉक लेकर के आता है। उन लॉकों को कैसे आप अनलॉक करोगे, कभी डेमो फोन आ सकता है उसको कैसे अनलॉक करोगे। उसके बाद में आपका रहता है फ्लैशिंग, कि बहुत सारे फोन क्या होता है हैंगिंग लोगो में चला जाता है। एमआई का फोन है लोगो में चला गया, वीवो का फोन है लोगो में चला गया, सैमसंग का फोन है लोगो में चला गया, तो उसको फ्लैशिंग करके आप कैसे सही करते हो। तो अनलॉकिंग और फ्लैशिंग आपको दोनों क्लासेस मिलेगा। इसमें आपको सॉफ्टवेयर क्लासेस में जितने भी ड्राइवर होता है उसको ड्राइवर सॉफ्टवेयर डाउनलोड कैसे करते हैं, ड्राइवर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कैसे करते हैं, unlock tool, flash tool, setup and use कैसे सेट करेंगे, कैसे यूज करेंगे, unlocking and flashing training, unlocking और फ्लैशिंग पूरा कंप्लीट आपको मिलेगा, वीडियो भी मिलेगा दोस्तों, और आपको लाइव क्लास भी मिलेगा। फ्लैश टूल, फ्लैश के लिए flash tool, Odin three, UMT dongle, miracle thunder, ये सारे चीज, अनलॉकिंग टूल, ये सारे चीज हम आपको प्रैक्टिकली यूज करना बताएंगे। उसके बाद दोस्तों आ जाता है फोर जी फोनों का फोल्डर कटिंग। जैसे कि ये सब फोन जो है इसका आपका यदि ग्लास टूट गया, जो टच है तो टच टूट गया, तो उसको कैसे कटिंग करके अलग करोगे सेपरेटर मशीन से। इस मशीन का यूज क्या है, कैसे यूज करते हैं, कितना हीटिंग रखना है, कब इसका वैक्यूम को ऑन करना है और इससे फोल्डर को कैसे कटिंग करना है। इस मशीन के द्वारा बहुत सारा फोन खोलना पड़ता है गर्म करके, आगे गर्म करके खोलना पड़ता है, पीछे गर्म करके। जैसे कि इस फोन में देख सकते हैं ये ढक्कन खोलने के लिए हमको पीछे गर्म करना पड़ेगा, तो किस तरह से गर्म करके हम खोलेंगे। बहुत सारे फोन ऐसे आते हैं जो डिस्प्ले के बल खुलता है, तो डिस्प्ले को कैसे हम हीट करेंगे और आराम से खोलेंगे कि हमारा डिस्प्ले ना टूटे, ये हम आपको कंप्लीट सेपरेटर मशीन से क्लास देंगे। इसमें आपको सेपरेटर मशीन का यूज बताएंगे, टच ग्लास कटिंग बताएंगे, ओसीए रिमूव, टच ग्लास के साथ जब हम ओसीए कैसे रिमूव करते हैं, फ्लेम, टच के अंदर फ्लेम होता है, कभी कभार हमारा फ्लेम हल्का फुल्का कट जाता है तो उसको फ्लेम प्लाइजर कैसे हम इसको चेंज करेंगे, इसका क्लासेस आपका आ जाएगा यहाँ पे दोस्तों। उसके बाद आप देख सकते हैं आईसी रिवॉल्विंग, आईसी रिवॉल्विंग का क्लासेस आपको पूरा कंप्लीट इसमें मिलेगा। Charging IC, network IC, CPU, eMMC, जितने प्रकार का आईसी लगा होता है वो सारे आपको इसमें आईसी रिवॉल्विंग का क्लासेस मिलेगा। इसमें आपको टोटल लाइव क्लास मिलेगा और लाइव क्लास के साथ आपको वीडियो भी मिलेगा, ताकि आप वीडियो भी कहीं भी कुछ प्रॉब्लम हो तो वीडियो देख करके रिपीट उसको कर सकते हैं। उसके बाद वीडियो देखने के बाद भी यदि कोई डाउट है तो फिर दूसरे क्लास में आप पूछ सकते हैं ना। इस तरीके से टोटल जो है हमारे दोस्तों how to use punching, punching machine, OCA machine का पूरा कंप्लीट ट्रेनिंग देते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे हमारा पास पंचिंग मशीन है, बबल रिमूवल मशीन है, इसका भी हम आपको कंप्लीट प्रैक्टिकल ट्रेनिंग देंगे। ऐसा लगेगा ही नहीं कि आपको online class हो रहा है, टोटल ऑफलाइन क्लास के जैसे मिलेगा कि इस मशीन को कैसे यूज करते हैं, इसको कैसे यूज करते हैं, इसको कब, ये सारे चीज आपको पूरा कंप्लीट लाइव क्लासेस मिलेगा, वीडियो रिकॉर्डेड भी क्लासेस मिलेगा, ताकि आप यदि क्लासेस मिस भी हो जाए तो आप कैसे आप उसको कवर करोगे। दूसरी चीज के ये जो सिलेबस है, ये सिलेबस यदि आप हमारे कोर्स को लेते हो तो सबसे पहले हम आपको ये सिलेबस सेंड कर देंगे, ताकि स्टेप बाय स्टेप आपको क्लास हो, आज का कौन सा क्लास है, कल कौन सा क्लास है, वो आपको भी पता रहे। यदि किसी दिन आपका छूट जाए तो क्या छूटा नहीं छूटा वो आपको भी पता चले। इसलिए ये सिलेबस भी हम आपको, जैसे आप इनरोल करोगे हमारा क्लास में, वैसे ये सिलेबस हम आपको भेज देंगे और पूरे स्टेप बाय स्टेप, एक भी स्टेप को स्किप नहीं करके स्टेप बाय स्टेप हम चीजों को सिखाने का प्रयास करेंगे। क्योंकि दोस्तों सिंपल सा चीज है, ऑनलाइन क्लासेस में आप तभी सीख सकते हो ना जब आपका कोई टीचर होगा और आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाएगा। यूट्यूब से आप इस तरह से नहीं सीख सकते हो, क्योंकि आप एक वीडियो को थोड़ा देर तक देखते हो, उसके बाद लगता है कि नीचे जो वीडियो इसमें उसमें और इससे अच्छा बता रहा होगा, फिर आप उसमें चले जाते हो, फिर आपको लगता है ना कि उससे और नीचे जो वीडियो ना वो और अच्छा बता रहा होगा। दोस्तों कोई भी चीज सीखने के लिए आपका एक गुरु होना चाहिए और उसका बात को मान करके आपको चलना पड़ेगा, तभी आप किसी चीजों को आप सीख पाओगे, अच्छे तरीके से अपने हासिल कर पाओगे। दोस्तों हम यहाँ पे पूरे स्टेप बाय स्टेप आपको क्लासेस देंगे और आप ध्यान रहे दोस्तों, यदि ऑनलाइन क्लासेस करते हैं और ऑनलाइन क्लासेस में कोई दिक्कत होता है, लगता है कि हमें ऑफलाइन जाना चाहिए, तो आप हमारे पास ऑफलाइन आ सकते हैं। ऑनलाइन में जो आप फी पे किए हैं वो आपको ऑफलाइन में मैनेज कर दिया जाएगा। मतलब जो ऑफलाइन का फी है वो तो आपको पे करना पड़ेगा, लेकिन जो आप ऑनलाइन में फी पे करोगे वो माइनस करके पे करना होगा। दोस्तों ये रहा मेरा सिलेबस, और किसी तरह का कोई क्वेश्चन हो तो आप हमें कॉल करें और डिटेल जानकारी ले लें। बाकी और भी डेमो के लिए कुछ वीडियो हम और बना देंगे, वो भी आपको मिलेगा, वो भी आप देखें और समझें कि आखिर लाइव क्लास होगा कैसे। आपने हमारे इस वीडियो को बहुत ही कीमती समय देकर के देखें, इसलिए आप सभी को दिल से नमस्कार दोस्तों।